नमस्कार आप देख रहे हैं खबर मेडिया दोस्तो आपको बता दें कि आज की सबसे बड़ी खबर निकल कर आ रही है कि सुसान सिंग राजपूत केस में एक और बहुत बड़ी गिरफतारी हुई है जीहां आपको बता दें कि NCB ने एक और ड्रक्स माफिया को धरदबोचा है और इसके घर पर भी छापे मारी की गई है और कहा जा रहा है कि यहां से ड्रक्स की भारी खेप प्रामद हुई है तो आप सभी बहुत ध्यान से देखना मैं आपको बता हूँगा कि कैसे NCB ने एक बार फिर से सुसान सिंग राजपूत केस में एक और बहुत बड़े मुझरिम को सीधे पकड़ लिया है दोस्तों आपको बता दे कि इस बार किसी और की गिरफतारी नहीं हुई है बलकि एजाज खान की हो गई है राजिस्थान से आने पर उन्हें कल मुंबई हवाई अड़े से हिरासत में ले लिया गया था एजेंसी ने कहा है कि उसे सहर के अंधेरी और लोखंड वाला इलाके में तलासी के दौरान उसके घर पर अलपार जोलम की गोलियां मिली थी एजेंसी ने कहा है कि एजाज खान नसीले पदार्थ की सप्लाई करने वाला सादाव फारुक सेख और सादाव बटाटा के सिंडिकेट का हिस्सा भी है सेख को पिछले गुरुवार को गिरफतार किया गया था और उसके पास से दो किलोग्राम से अधिक परती बंदीत मैं फेर ड्रोन ड्रक्स बरामत की गई थी आप देख रहे हैं दो किलोग्राम से भी जादा आप समझ तकते हैं कि ये कितना बड़ा ड्रक्स मापिया है आपको बता दे बटाटा दवरा किये गए खुलासे के बाद एजिंसी ने एजाज खान को NCB मुंबई कारियाले में पूश्टाश के लिए बुलाया था कारियाले के बाहर पत्रकारों से बात करते हुए एजाज खान ने दावा किया कि उन्हें हिरासत में नहीं लिया गया था बलकि वे स्वेक्षा से अधिकारियों से मिलने के लिए गये थे पत्रकारों से बात कर परपात हो गया था और वे टैंसन में थी वे उन गोलियों को ले रही थी एंसीबी ने हाल के महीनों में कथित बॉलीवू ड्रक्स सिंडिकेट पर सिकंजा कस दिया है जिससे इस समंध में पूश्टाच और गिरफतारिया हो रही है जाच पिछले साल अभिनेता सुसान सिंग जी हाँ अभिनेता सुसान सिंग राजबूत के साथ हुई घटना के बास से ही सुरू हुई है इस चनल के दोरान NCB द्वारा दीपिका पादुकून अर्जुन नामपाल सरध्या कपूर और सराली खान सहीत कई फिल्मी इस्टार्स अब तक इन से पूश्टाच हो चुकी है एजेंसी ने अवैध ड्रक्स रखने के आरोप में हाल के दिनों में कई विदेसी नागरिकों को भी गिरफतार किया है उधारन के लिए सोंबार को उसने एक नाइजीरिया नागरिकों पकड़ लिया है और नवी मुंबई छेतर से 200 ग्राम मैफे ड्रोन ब्रामत किया गया ह तो आप देख रहे हैं कि आज एजाज खान की गिरफतारी हो गई है एजाज खान काफी ज़्यादा वश्ता फिर रहा था और जब तमाम मेडिया एंकर्स ने इससे पुछने की कोसिस की तो इसने तो साफ साफ इंकार कर दिया कि इसके घर पर कुछ भी नहीं मिला है और इत है कि पर उसान सिंग के अभी एक से भड़कर एक गिरफतारी हो रही है तो यहीं था वीडियो में वीडियो को लाइक करना इसे सेर करना और चैनल को सबस्क्राइब करना धनेबाद